Hello students, welcome to my nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो थोड़ी सी बातें ऐप को लेके कर लेते हैं लेक्चर स्टार्ट करने से पहले। कुछ कंफ्यूजन है बच्चों को जो मैं दूर कर दूं। पहला है कि सर ऐप में हमको एक्स्ट्रा क्या मिलने वाला है। तो देखो मैं बता दूं आपको, लेक्चर और नोट्स ये तो आपको यूट्यूब पे भी मिल रहे हैं, ऐप पे भी मिलेंगे। उसके अलावा जो आपके मेन एग्जाम की प्रिपरेशन है, वन मार्क्स क्वेश्चन कैसे होंगे, टू मार्क्स क्वेश्चन कैसे आएंगे, थ्री मार्क्स कैसे आएंगे, फाइव मार्क्स कैसे आएंगे, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है, क्वेश्चंस होंगे और उनके आंसर्स भी आपको मिलेंगे, ठीक है, जल्दी मिलेंगे सारी चीजें। देन एमसीक्यू प्रैक्टिस की जो एग्जाम में प्रैक्टिस है, एक होता है कि आप यूट्यूब पे ऐसे मान लो कर दिया सामने कि हाँ ये क्वेश्चन ये आंसर है, उसमें मजा नहीं है बेटा। ऐप में जब क्वेश्चन आपके सामने रहेगा, आप खुद सोच करके उसका आंसर क्लिक करेंगे, वो आपके दिमाग में रह जाएगा। ये जो है तीन पार्ट एमसीक्यू वाला खास करके, ये जो पार्ट है इसमें आपकी एग्जिट एग्जाम की प्रिपरेशन के हिसाब से भी रहेगा सब कुछ, यानी कि समझ रहे हैं आप, दोनों चीजें कंबाइंड रहेंगी इसके अंदर। आपके फिल इन द ब्लैंक्स भी आए थे, ठीक है, वन मार्क्स क्वेश्चन भी आए थे, जो कि ट्वेंटी नंबर का पार्ट है अब तुम्हारे डी फार्म फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के फाइनल एग्जाम का। तो ये दोनों चीजें रहेंगी। जल्द ही लाइव क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। मैंने पहले कहा था अगस्त में अभी थोड़ा सा काम है, ठीक है ना, तो जल्द ही क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी और रूटीन टेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे। जिन बच्चों ने कोर्स सब्सक्राइब कर लिया है, ठीक है, बिल्कुल भी घबराए नहीं और बिल्कुल भी ये ना सोचे कि अभी क्या हो रहा है ये। जल्दी आप लोगों के बैच बना दिए जाएंगे और आपके लिए लाइव डाउट क्लासेस और रूटीन टेस्ट वगैरह जो सारी चीजें हैं ये आपको अवेलेबल स्टार्ट हो जाएंगी। ये सब चीजें जो हैं ये तो ऑलरेडी पड़ी हुई हैं कुछ, और कुछ जल्दी उसमें ऐड हो जाएंगी आपके ऐप में। अब दूसरा कंफ्यूजन है, सर ये ग्यारह सौ रुपए बहुत ज्यादा है। तो मैं बच्चों से कह रहा हूं, बच्चों ये पूरे साल के लिए है। किसके लिए है? पूरे साल के लिए, या फिर यूं कह लें हर एक बच्चा अलग-अलग स्टेट में है, कुछ बच्चों के पेपर आगे पीछे हो रहे हैं, तो उसमें अभी आपको एक डेट लिख के आ रही होगी ये कोर्स इस डेट को एक्सपायर हो जाएगा। उसके लिए बिल्कुल चिंता ना करें, जो जिस स्टेट के हैं उसके हिसाब से उनको कैटेगराइज कर लिया जाएगा। जिनके पेपर लेट होंगे उनके लिए वो एक्सपायरी डेट बढ़ा दी जाएगी, यानी कि कोर्स उस डेट पे एंड ना होकर के उनका जब फाइनल पेपर होगा उसके बाद ही हुआ उस महीने के एंड में जाकर के ये जो ऐप का जो कोर्स आप परचेस करेंगे वो एंड होगा। बात समझ में आ गई? कोर्स जिन लोगों को लगता है कि सर ग्यारह सौ अमाउंट बड़ा है तो उनको दो इंस्टॉलमेंट में कोर्स अवेलेबल है, ठीक है, ये बात बताना भूल गया था मैं, ठीक है। साढ़े पांच सौ रुपए दो इंस्टॉलमेंट में तीन तीन महीने में आपको करने हैं। एक इंस्टॉलमेंट आप आज करते हैं तो आज से तीन महीने बाद आपको दूसरी इंस्टॉलमेंट करनी पड़ेगी, ठीक है ना। दूसरा, ऐप का डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और डिस्क्रिप्शन में ही आपको इस लेक्चर के नोट्स भी मिलने वाले हैं। क्लियर है?
उसके बाद भी अगर कोई दिक्कत है तो आप इस नंबर पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी क्वेरीज को दूर करूंगा। ठीक है, क्लियर है। इसके अलावा कोई डाउट है मेरे ख्याल से अगर, तो डायरेक्ट कॉल करें मेरे को, बिल्कुल भी हिचकिचाए ना, मैं जो भी क्वेरी होगी आपकी दूर कर दूंगा। फिलहाल ये सारी क्वेरीज जो मैं अभी तक देख रहा था आ रही थी, तो उनको लेकर के मेरे को यहाँ पर ये लेक्चर में ऐड करना पड़ा। ठीक है, तो स्टार्ट करें फिर आज का लेक्चर। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना आज का लेक्चर। तो आज हम पढ़ने वाले हैं hospital and clinical pharmacy, यानी कि हमारा नया सब्जेक्ट आज मैंने स्टार्ट कर दिया है, चैप्टर नंबर वन, जिसमें पहला चैप्टर है हमारे पास hospital pharmacy. ठीक है ना। अच्छा, hospital pharmacy में hospital करके कोई टॉपिक नहीं है, लेकिन हाँ, क्योंकि hospital pharmacy पढ़ोगे तो थोड़ी सी इंफॉर्मेशन हमें hospital के बारे में होनी चाहिए। Hospital क्या है, कैसे होता है, किस टाइप के होते हैं, वगैरह वगैरह वगैरह। तो आओ आज थोड़ा सा हम लोग hospital के बारे में समझते हैं कि hospital क्या होते हैं। बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो देखो hospital pharmacy start करते हैं हम लोग। तो सबसे पहले हम बात कर लेंगे hospital टर्म आया कहां से, क्यों इसका नाम hospital ही पड़ा, क्यों हम लोग इसको hospital ही बोलते हैं। ठीक है, इसको समझते हैं हम लोग। तो है क्या फॉल्स क्लेम। सबसे पहले हम बात करें तो कुछ फॉल्स क्लेम है, मतलब कि एक बातें बोली जाती हैं। ठीक है, आ, काफी ज़्यादा जो अपना मीडिया वगैरह है, खास करके जो अपना सोशल मीडिया वगैरह, वहां पे चलता रहता है ये कि the word hospital is acronym. Acronym मतलब hospital जो है वो शॉर्ट फॉर्म है किसका, house of sick people in trauma and labour. इस तरीके से क्या है कि ये आता रहता है कि ये इसका क्या है, hospital इस वाले टर्म का शॉर्ट फॉर्म है। ठीक है, चलता है, लोग कुछ मान भी लेते हैं, होता भी है, बट रियलिटी क्या है यहां पर, क्या चीज है करके, थोड़ा सा छोटा हो गया फॉन्ट, मैं बड़ा कर देता हूं इसको। ठीक, तो अब है क्या रियलिटी क्या है, the English word hospital, hospital जो है एक्चुअल वर्ड है, originally comes from the Latin noun, एक लैटिन शब्द से आया हुआ है जिसका नाम होता है हॉस्पिस। ठीक है, हॉस्पिस का मतलब होता है स्टैंड फॉर अ गेस्ट और विजिटर। ठीक है ना, तुमने अगर एक इंग्लिश में वर्ड सुना होगा हॉस्पिटैलिटी, है ना, मतलब हॉस्पिटैलिटी मतलब क्या होता है, जो गेस्ट के लिए हम लोग जो मान सम्मान करते हैं, जो गेस्ट का हम लोग वो उसके लिए आदर भाव रखते हैं और उनको खिलाते पिलाते हैं, that is called hospitality. Word कहां से आया है? हॉस्पिस से आया हुआ है। ठीक है, यानी कि जो गेस्ट और विजिटर आते हैं उनके लिए सब इस्तेमाल होता है, गेस्ट और विजिटर। ठीक है, एंड वन who provides, और जो प्रोवाइड करवाएगा लॉजिंग और एंटरटेनमेंट फॉर द गेस्ट, या ऐसा कोई जो गेस्ट की रहने की व्यवस्था करवाए और उनके एंटरटेनमेंट के लिए व्यवस्था करे। This Latin noun is also the origin of other English word. इसी से कुछ और वर्ड आ रखे हैं, जैसे हॉस्टल, हॉस्टल यानी कि जहां लोग रहते हैं, बच्चे लोग, खाना पीना सब कुछ होता है। होटल वही आया, और हॉस्पाइस। हॉस्पाइस क्या है? हॉस्पाइस जहां पे जो लोग अपनी लाइफ के अंतिम क्षणों में होते हैं वहां पर वो लोग उनको क्या क्या जाता है, देख, उनकी देखरेख की जाती है। एक तरह का hospital मतलब है खास करके ओल्ड पीपल जो जस्ट अपनी लाइफ के एंड पर है, ठीक है, तो वो हॉस्पाइस वर्ड। तो ये हॉस, हॉस, हॉट, हॉस, ये सारे वर्ड कहां से आ रहे हैं? इस हॉस्पिस से आ रहे हैं, ठीक है। तो अब क्या है, the National Library of Medicine LNM attribute श्रेय देती है, कहती है ये श्रेय जाता है hospital as one of the great achievement of medieval Islamic society. जो hospital अब हम लोग देख रहे हैं ना, hospital टर्म का मतलब कि जिसमें हम लोग मरीज वगैरह रहते हैं, इसका श्रेय कहती है कि ये hospital एक्चुअली जो शब्द और जो ये एक व्यवस्था स्टार्ट हो गई है, इसका श्रेय जाता है मिडीवियल इस्लामिक सोसाइटी को। According to NLM, the earliest documented general hospital was built in Baghdad in the 9th century. उसके हिसाब से, ठीक है, जो सबसे पहला एक जनरल hospital था जिसमें सब लोग भर्ती होंगे, मतलब सब लोग जा सकते थे, वो बगदाद में नाइन्थ, नाइन्थ सेंचुरी में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। और the first hospital to treat medical condition, पहला hospital जो मेडिकल कंडीशन को ट्रीट करेगा in the US was the Pennsylvania hospital founded in 1751 by Benjamin Franklin and doctor Thomas Bond. तो देखो ये है क्या चीज कि hospital टर्म का मतलब क्या है, कहां से ये वर्ड आया है, ठीक है ना। अब बात समझ गए होगे हॉस्पिस का मतलब क्या होता है, जिसके अंदर लोग आते हैं और उनकी देखरेख होती है और उनका क्या हो रहा है, रहने की व्यवस्था और एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट तो नहीं कहेंगे तो, लेकिन वहां पर क्या है, उनके रहने की व्यवस्था वगैरह सारी चीजें रहती हैं। तो वहां से वर्ड आ गया उठ करके क्या, क्योंकि यहाँ पर लोग एडमिट होते हैं, रुकते हैं, तो वहां से वर्ड उठ के आ गया hospital. क्लियर है बातें? ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं हम लोग डेफिनेशन ऑफ hospital, जो अब अपने डब्ल्यू एच ओ ने डेफिनेशन बना दी है आ, 1963 में जो बनाई थी, उसके हिसाब से a hospital is a residential establishment. Residential मतलब रहने की जगह होती है, एक एस्टेब्लिशमेंट होता है, एक तरह के कह लो कि घर टाइप होता है, ठीक है, which provide short term and long term medical care. Short term और लॉन्ग टर्म है ना, छोटे समय के लिए और लंबे समय के लिए मेडिकल केयर प्रोवाइड करवाते हैं। कंसिस्टिंग ऑफ ऑब्जर्वेशनल डायग्नोस्टिक, उसमें ऑब्जर्वेशन होगा, डायग्नोस्टिक होगी पेशेंट का, थेरापेटिक एंड रिहेबिलिटिव। रिहेबिलिटिव मतलब क्या होता है, वापस से मान लो कोई नशेड़ी हो जाता है, नशा करता रहता है, तो वापस से उसको ठीक करना, that is called rehabilitative services for person suffering और suspected to be suffering from a disease और इंजुरी। किसके लिए? ऐसे लोग जो डिजीज से सफर कर रहे हैं। एंड फॉर पार्टूरिएंट, ठीक है ना, पार्टूरिएंट वही होगा जो उसमें क्या कर रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं। It may और may not also provide services for ambulatory patients on an out patient basis. ठीक है, कह रहा है it may और मे नॉट आल्सो प्रोवाइड, ये सर्विस प्रोवाइड भी करा सकता है और नहीं भी प्रोवाइड करा सकता है। किसके लिए? एम्बुलेटरी पेशेंट्स। एम्बुलेटरी पेशेंट कौन है? जो रोज आकर के अपने आप को दिखा के जाते हैं, ऐसा नहीं। ये मेनली किसके लिए होता है? जो अंदर पेशेंट है उनके लिए। अच्छा, हो भी सकता है और नहीं भी, इसमें मे और मे नॉट बोल दिया है। तो ये आ गई किसकी डेफिनेशन? डब्ल्यू एच ओ के द्वारा hospital की डेफिनेशन।
अब 1956 की अगर डेफिनेशन की बात करें तो क्या है, the hospital is an integral part of social and medical organisation. Social society का और मेडिकल ऑर्गेनाइजेशन का एक इंटीग्रल, एक जुड़ा हुआ पार्ट है। The function of which, जिसका फ-, काम है to provide for the population complete health care, जिसका काम है एक पॉपुलेशन को कंप्लीट हेल्थ केयर, पूरी पूरी हेल्थ केयर प्रोवाइड करवाना, बोथ क्यूरेटिव ठीक करना और प्रिवेंटिव, प्रिवेंट बचाना, and whose out patient services reach out to the family in its home environment, ठीक है ना। तो आउट पेशेंट सर्विस जाती है परिवार के लिए। The hospital is also a centre for the training of health workers and for biosocial research. Research और ट्रेनिंग के लिए भी ये जगह होती है। तो 1956 की डेफिनेशन ये है, 66 की डेफिनेशन ये है, ठीक है। तो कोई एक डेफिनेशन याद कर लेना, hospital ही काम कर जाएगी। तो hospital बात समझ में आ गई एक तरह से, हम सबको पता है hospital, हम सबने देखा हुआ, हमारे दिमाग में उसका सेटअप है। तो अगर उसका खुद से दिमाग से एक अच्छी डेफिनेशन व्याख्या कर पाओ जिसकी, तो वो लिख दो अपनी, चलेगा, ठीक है ना। क्लासिफिकेशन कर लें तो यहाँ बच्चा थोड़ा कंफ्यूज रहता है तो देख लें। बेसिंग ऑन ऑब्जेक्टिव, उसका काम क्या है। जनरल hospital, जनरल मतलब सब आ रहे हैं, कोई भी आ रहा है जा रहा है, अपना वो दिखाता है, जनरल होता है, एडमिट कर लिया। स्पेशल hospital कुछ खास होते हैं, है ना, जैसे कि यहाँ पे जनरल सर्जरी हो रही है, ठीक है, या गायनी वाला है, ठीक है, ये स्पेशल हो गए, ठीक है, जिसमें कुछ खास चीज का ट्रीटमेंट चल रहा है। टीचिंग कम रिसर्च hospital, है ना, जैसे अपने मेडिकल कॉलेजेस वगैरह होते हैं और टीचिंग भी हो रही है और रिसर्च भी हो रही है, दोनों काम हो रहे हैं। Basing on administration, ownership, control और फाइनेंशियल इनकम। फाइनेंशियल इनकम कैसी है और कौन उसका मालिक है या कौन उसको चला रहा है। तो गवर्नमेंट और पब्लिक hospital हो सकते हैं, पता है सबको, नॉन गवर्नमेंट या प्राइवेट हो सकते हैं। सेमी गवर्नमेंट hospital होते हैं, hospital run by both the government and private entity, government private दोनों मिलकर चलाते हैं, जैसे कि कैंट बोर्ड hospital है। कॉर्पोरेट hospital हो सकते हैं, corporate hospital, hospital which are public limited, limited वाले hospital होते, होते हैं, जैसे कि हम कह सकते हैं प्राइवेट ही है ये, ठीक है, बट एक कॉर्पोरेट एक संस्था रहती है पूरी, companies formed under the companies act, एक कंपनी के तौर पे काम कर रही है, run on commercial lines, profit के लिए काम करेगी। एग्जांपल अपोलो, पूरी चेन है इसकी अपोलो की, है ना। वॉलंटरी एजेंसी hospital या वॉलंटरी hospital, वॉलंटरी मतलब होता है जो खुद से लोगों की देखरेख करने के लिए बिना प्रॉफिट के काम करना चाह रही है। Not for profit hospital by the voluntary organisation, बहुत सी संस्था ऐसी हैं जो चाहती है कि नहीं भाई बहुत से पेशेंट ऐसे हैं जो गरीब होते हैं, उनको पैसा नहीं, उनसे पैसा लेना सही नहीं है। तो एक एग्जाम्पल है होप फाउंडेशन फिस्टुला hospital, ठीक है ना, ये उसका एक उदाहरण है। तो इस तरह से हम लोग hospital को क्या कर सकते हैं, क्लासिफाई कर सकते हैं। Basing on length of stay, कितने दिन के लिए आप किसी hospital में रुकते हो। शॉर्ट टर्म और शॉर्ट डे hospital, 30 दिन से कम अगर किसी का एड-, आ, कोई एडमिट होता है। Long term long stay hospital, कोई मोर देन 30 डेज के लिए एडमिट हो रहा है तो ये आ जाएगा। Depending on type of medical staff, medical staff किस टाइप का है तो आओ देखें जरा। मेडिकल स्टाफ के ऊपर बात करें अगर हम लोग तो एक है क्लोज स्टाफ hospital. क्लोज मतलब समझो ना बंद। यहां पर क्या होगा, और hospital in which only physicians who are member of the attending and consulting staff may admit and treat patient. जो वहां पर उस hospital में फिजिशियन है, जो डॉक्टर्स हैं, केवल वही लोग जो पेशेंट आएंगे उनको चेक करेंगे या देखरेख करेंगे। बट ओपन स्टाफ hospital में क्या रहता है, कोई भी hospital where all physician, कोई भी मान लो एक hospital ये है, पूरे आसपास के एरिया में कोई भी फिजिशियन होगा वो अपने पेशेंट को वहां भेज सकता है, ठीक है ना। Not only members of the regular staff are permitted to send their patient and control their treatment, वहां भेजेगा भी और अपना खुद कंट्रोल करेगा कि जैसी मैं दवाई दे रहा हूं वैसी दवाई चलेगी, ठीक है ना। एक्सट्रीमली रेयर, बहुत कम होता है ना आजकल, ऐसा ऐसा होता नहीं है, because most of hospital limit physician access in some measures, है ना। कौन आके उसमें करेगा कौन नहीं करेगा, ठीक है, कौन फिजिशियन मतलब एक तरह से जो डॉक्टर्स आएंगे और चीजों को देखरेख करेंगे, उनको ऊपर लिमिट लगा रखी है कि तुम आओगे तुम नहीं आओगे वगैरह वगैरह, ठीक है। तो ओपन स्टाफ कोई भी आ सकता है, कोई भी आ, अपने पेशेंट को भेज करके उसका ट्रीटमेंट खुद कंट्रोल करेगा। क्लोज स्टाफ में केवल जो वहां का मेंबर है केवल वही। बात समझ में आ रही है। Now basing on bed capacity, small hospital, medium hospital, large hospital. Small hospital up to 100 bed, medium hospital more than 100 और लेस देन 300 बेड्स, लार्ज hospital में मोर देन 300 बेड्स आ जाएंगे। क्लियर है। Basing on type of care, care type कैसे, प्राइमरी केयर, ठीक है ना, primary care hospital, primary care is the day to day health care given by health care provider. जैसे हम देख सकते हैं अपने गलियों में मोहल्ला क्लिनिक वगैरह रहते हैं, है ना, वो प्राइमरी हेल्थ केयर हो गए। Secondary care, this level has some specialist service, कुछ खास सर्विसेज होती है, जैसे जनरल सर्जरी होगी, हाथ का कोई फोड़ा फुंसी है काट दिया, ऑब्स्टेट्रिशियन एंड गायनेकोलॉजी, अपना गायने वाली बात आ गई, ठीक है। Now tertiary care, tertiary होती है एकदम बिल्कुल अलग हटके स्पेशल, जैसे कि यहां पर एक यहीं से समझ में आ जाएगा, कैंसर, वहां सिर्फ और सिर्फ कैंसर रहेगा और कुछ नहीं रहेगा, कैंसर का ट्रीटमेंट और कुछ नहीं। This level is highly specialised, एकदम स्पेशलाइज्ड होता है। तो इस हिसाब से हम लोग क्या कर सकते हैं, प्राइमरी केयर, सेकेंडरी केयर और टर्शरी केयर, तीन केयर में हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। बाय टीचिंग एफिलिएशन, टीचिंग मतलब क्या वो hospital टीचिंग देता है, जैसे अपने मेडिकल कॉलेज होते हैं, या नॉन टीचिंग है, केवल वहां पर इलाज चलता है। Basing on system of medicine, कौन सा आ, कौन सा सिस्टम अपना रहा है, एलोपैथिक अपना रहा है, आयुर्वेदिक अपना रहा है, होम्योपैथिक अपना रहा है, यूनानी अपना रहा है, या कोई और पद्धति अपना रहा है, ठीक है। इनसे अलग हटके भी काफी सारी पद्धति है, ठीक है ना, जैसे कि अपना फिजियोथेरेपी होती है, तमाम अलग अलग तरह की चीजें चलती हैं। तो कौन सी पद्धति अपना करके लोगों को ठीक किया जा रहा है, वो पद्धति के हिसाब से हम लोग इसको डिवाइड कर सकते हैं। As per W H O classification, W H O की बात करें तो रीजनल hospital, जैसे कि एग्जाम्पल क्या है, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, इंटरमीडिएट या डिस्ट्रिक्ट hospital जो डिस्ट्रिक्ट में एक रहता है, रूरल और रूरल hospital है ना, जो गांव में रहता है, एक यूनिट वहां पर रहती है, ठीक है, तो ये गांव वाले हो गए। बात समझ में आ रही है। Hospital के फंक्शन क्या होते हैं, अब ये तो एकदम हलवा, ठीक है, कोई भी मन से मतलब पता ही है ना क्या है, care of sick and injured people, prevention of disease, promotion of health, डायग्नोज करना, जांचना कि कौन सी बीमारी है और उसका इलाज करना बीमारी का। Scientific application of mental hygiene, दिमाग की हाइजीन यानी कि दिमाग को एक तरह से दुरुस्त रखना, और मेंटल थेरेपी, दिमाग की थेरेपी करवाना। रिहेबिलिटेशन मैंने बताया, जैसे मान लो कोई नशा नहीं छूट रहा है तो हम लोग उसको ले जाकर के रिहेबिलिटेशन सेंटर रहते हैं, वहां पर नशा छुड़वाते हैं। मेडिकल एजुकेशन, एजुकेशन दी जाती है, रिसर्च करी जाती है, ये सारे काम होते हैं। ये तो सिंपल है फंक्शन ऑफ hospital. Now अच्छा हाँ, फंक्शन ऑफ hospital में एक वर्ड है इंट्राम्यूरल, ये तो भूल ही गए। इंट्राम्यूरल मतलब service within the wall of hospital, यानी कि hospital के अंदर जो सर्विस दी जाती है। और एक आता है एक्स्ट्राम्यूरल। एक्स्ट्राम्यूरल मतलब service outside the wall of hospital, hospital के बाहर क्या सर्विस hospital देता है। ओपीडी अदर पेशेंट डे होता है, यानी कि वहां बाहर के पेशेंट आते हैं जहां डॉक्टर्स उनको देखते हैं। आउटरीच सर्विसेज, दूर दराज के, अ, शहर में जाकर के वो लोग ट्रीटमेंट वगैरह या कैंप वगैरह लगाते हैं। इम्यूनाइजेशन, इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, जब इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम होता है तो डॉक्टर्स लोग निकल करके जगह जगह जाके कैंप लगा करके अपना इम्यूनाइजेशन करते हैं। तो ये, अ, एक्स्ट्रा म्यूरल सर्विस हो गया, service outside the wall of wall मतलब hospital के बाहर, और इंट्राम्यूरल हो गया hospital के अंदर। क्लियर है? ठीक है। अ, नेक्स्ट आते हैं ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर। अगर हम hospital की बात करें कि hospital के अंदर ऑर्गेनाइजेशन कैसे होता है, किस तरीके का सेटअप रहता है, कैसे मतलब चलता है वो hospital, तो देखो सीधी सी बात है, सरकारी हो या प्राइवेट हो, कुछ चीजें कॉमन मिलेंगी। जैसे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, एक सबसे ऊपर टॉप पे बैठा होगा कोई, ठीक है, जैसे मेडिकल कॉलेज में चले जाओ तो वहां का जो डीन या प्रिंसिपल होता है, या कई बार बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं, तीन चार लोग होंगे, तीन चार या पांच छह लोग मिल करके वो पूरा टीम होती है उसकी। उसके बाद आता है एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है ना, यहां से एडमिनिस्ट्रेशन। अब ये एडमिनिस्ट्रेशन क्या है, इंफॉर्मेशन सर्विस का एडमिनिस्ट्रेशन हो सकता है, थेरेपेटिक सर्विस देने वाला एडमिनिस्ट्रेशन हो सकता है, इसका एडमिनिस्ट्रेशन अलग होगा, इसका अलग होगा, इसका अलग होगा, इसका, ये सब मिलकर के यहां पर रिपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब जो इंफॉर्मेशनल सर्विस होगा वो क्या क्या देगा, एडमिशन, कौन पेशेंट अंदर आ रहा है, बिलिंग एंड कलेक्शन, पैसों का हिसाब किताब, हेल्थ एजुकेशन देना, मेडिकल रिकॉर्ड रखना, इंफॉर्मेशन सिस्टम, ह्यूमन रिसोर्सेज, है ना, कौन कौन लोग काम करेंगे यहाँ पर, क्योंकि बहुत सारे लोग और भी होते हैं जो hospital में काम करते हैं, केवल डॉक्टर्स के अलावा नर्स हैं, पैथोलॉजी वाले हैं, साफ सफाई वाले कर्मचारी हैं, तमाम लोग हैं। Therapeutic service, surgery, intensive care, maternity, physical therapy, occupational therapy, speech language therapy, pathology, respiratory therapy, medical psychology, social service, pharmacy, dietary, sports medicine, nursing, है ना, जितनी भी आ सकती हैं जो अपनी सर्विस, थेरेपेटिक मतलब चिकित्सा को लेकर जितनी सारी चीजें सब लिख दो यहाँ पर। डायग्नोस्टिक सर्विस, एक्सरे वगैरह है, सीटी स्कैन है, ठीक है ना, इमेजिंग हो गया, मेडिकल लेबोरेटरी हो गया, पैथोलॉजी वाला, इमरजेंसी मेडिसिन, कार्डियोलॉजी, न्यूरोलॉजी, ठीक है, डायग्नोस्टिक जहां डायग्नोस चलेगा। सपोर्ट यूनिट, सेंट्रल सप्लाई दवाइयों की जो रहती है, biomedical technology, house keeping maintenance है ना, जो झाड़ू पोछा रहेगा सब कुछ, लैट्रिन बाथरूम साफ रखना है। Then transportation, बहुत सारी चीजों को चीजें शिफ्ट होती हैं इधर से उधर hospital के अंदर ही, या ठीक है, तो ये सपोर्ट यूनिट आ गया। तो इस तरीके से जनरली देखें तो बहुत ज्यादा टफ नहीं है ये, और इसमें अलग अलग तरीके से कुछ टीचर्स हैं या कुछ बुक्स हैं उसमें अलग अलग तरीके से भी रहता है, तो कुछ नहीं, एक कॉमन या दो तीन कॉमन बना लेना। उसमें कई जगह ऐसा रहेगा फाइनेंस का अलग है, ठीक है, इसका अलग है, इसका अलग है, ये कई मतलब लगभग ऐसा ही रहेगा तुम्हारा। एक मेन रहता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, उसके नीचे एडमिनिस्ट्रेशन आता है, ये एडमिनिस्ट्रेशन अलग अलग डिपार्टमेंट को सेटअप करता है। फिर यहाँ पर एक चीफ बंदा होता है, इसका एक चीफ बंदा मेन बंदा, इसका एक चीफ बंदा होगा, इसका एक चीफ बंदा होगा, ये सब इसको क्या करते हैं, रिपोर्ट करते हैं। फिर ये एडमिनिस्ट्रेशन कहीं दिक्कत आती है तो ये ऊपर रिपोर्ट करेगा, फिर वो फाइनल डिसीजन इस तरह से लिया जाता है, ठीक है ना। तो ये पूरा इस तरह से क्या है, एक एसोसिएशन रहता है, पूरा ऑर्गेनाइजेशन रहेगा और कंट्रोल रहता है। क्लियर है बातें? तो इस तरीके से हमने Hospital की कुछ जनरल बातें जानी और सीखी, ठीक है ना। तो यहाँ पर Hospital में फिर बता रहा हूं, जनरल बातें इसकी आनी चाहिए। Hospital एज it is हमारे, अ, सब्जेक्ट में, हमारे टॉपिक में मेंशन नहीं है। हमारे टॉपिक में जो मेन मेंशन है वो है hospital pharmacy. अब इन्हीं Hospital के अंदर, ठीक है, इसी Hospital के अंदर जो ये वाला टर्म आया फार्मेसी, ये वाला टर्म, इसी को हम लोग अब नेक्स्ट, अ, क्लास से क्या करेंगे, डिटेल में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो पढ़ते रहें, लर्न करते रहें और रिवाइज करते रहें। क्लियर है? All the best.